Hello friend, welcome to ZONE TECH digital online platform. जैसा कि आप लोगों को पता है कि ZONE TECH team ने आपके लिए एक नया प्रोग्राम लॉन्च किया है जिसका नाम है BCTQ, जिसके अंतर्गत हम डिफरेंट डिफरेंट टाइप के सब्जेक्ट के जो क्वेश्चन होते हैं उनको हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं विद कॉन्सेप्चुअली। ठीक है, तो आज हम जो नई सब्जेक्ट लेकर आए हैं इलेक्ट्रिकल की, उसका नाम है UEP, Utilisation of Electrical power। तो आपको पता है कि जो यूईपी है एसएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखा जाए तो बहुत इंपॉर्टेंट है और अदर एग्जाम में भी आपको एक से दो क्वेश्चन वहां से देखने को मिलते हैं। यूईपी में आप डिफरेंट डिफरेंट टाइप के चैप्टर की STUDY करते हो, जैसे उसमें आप इल्यूमिनेशन के बारे में पता होता है हमें, और फिर हम इलेक्ट्रिक हीटिंग के बारे में पढ़ते हैं, इलेक्ट्रिक वेल्डिंग के बारे में पढ़ते हैं, फिर ट्रैक्शन के बारे में पढ़ते हैं, इस तरह। तो वहाँ यहाँ पर मैं उन डिफरेंट डिफरेंट टाइप के जो चैप्टर हैं उनके यहाँ पर क्वेश्चन लेकर आया हूँ, जिनके बारे में आज हम डीपली डिस्कस करेंगे कि इसका आंसर ऐसा क्यों है। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन है हमारा आज का, which of the following element will have the least range of temperature. आपसे पूछा गया है कि इन चारों जो मटेरियल है, तो चारों मटेरियल है हमारे पास, इन चारों मटेरियल में ऐसा कौन सा मटेरियल है जिसका टेम्परेचर जो है, रेंज जो टेम्परेचर की जो रेंज है, या हम बोल सकते हैं मेल्टिंग पॉइंट, वो क्या है, कम होगा। ठीक है, तो हमें पहले इन चारों का क्या पता होना चाहिए, मेल्टिंग पॉइंट पता होना चाहिए। तो मेल्टिंग पॉइंट अगर हम देखें तो पहला हम अगर बात करें किसकी, यूरेका की। किसकी बात करें हम पहले, यूरेका की। यूरेका का अगर हम मेल्टिंग पॉइंट देखें तो वो होता है 1300 डिग्री सेंटीग्रेड। अगर हम ऑप्शन बी की बात करें नाइक्रोम, नाइक्रोम का होता है 1400 डिग्री सेंटीग्रेड। अगर हम बात करें कैंठल, और एक है हमारा सिलिकॉन कार्बाइड, तो सिलिकॉन जो कार्बाइड है हमारा, सिलिकॉन जो कार्बाइड है उसका होता है आपका 2730 डिग्री सेंटीग्रेड। और अगर लास्ट है हमारा इसका होता है आपका, तो इस तरह से हमारे क्या होती है टेम्परेचर रेंज होती है। यूरेका का 1220 टू 1300, नाइक्रोम का 1400, सिलिकॉन कार्बाइड का 2730 और कैंथल का 1425 डिग्री सेंटीग्रेड। तो अगर हम चारों में अगर देखें, कंपैरिजन करें, चारों का अगर हम कंपैरिजन करें तो सबसे कम टेम्परेचर जो रेंज है वो किसकी आपकी यूरेका की। इसलिए यहाँ पे आपका जो ऑप्शन होगा वो कहाँ जाएगा, ए पर जाएगा। जो यूरेका है उसका जो टेम्परेचर रेंज है वो कम होता है। आपको एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं मेनली आपसे पूछे जाएंगे कार्बन के और टंगस्टन के, ठीक है। टंगस्टन का आपको क्या होता है कि अगर आपसे मेल्टिंग पॉइंट पूछा जाता है टंगस्टन का, तो टंगस्टन का अगर हम मेल्टिंग पॉइंट देखें तो वैसे तो उसका कितना होता है 3422 डिग्री सेंटीग्रेड, लेकिन आपको ऑप्शन में अगर वो नहीं दिया हुआ है, आपको मान लो दे दिया कि पैंतीस सौ पचपन या छत्तीस सौ पचपन, तो आप वहीं टिक लगाओगे, ठीक है। तो टंगस्टन का जब मेल्टिंग पॉइंट होता है तो उसमें हमें क्या कंफ्यूजन रहता है कि जो टंगस्टन का मेल्टिंग पॉइंट होता कुछ है और जब हमारा क्वेश्चन आता है उसमें आंसर हम कुछ और लगाते हैं, ठीक है। तो जो टंगस्टन का जो मेल्टिंग पॉइंट है वैसे तो कितना होता है उसका 3422 डिग्री सेंटीग्रेड, और जो कार्बन होता है, कार्बन का जो मेल्टिंग पॉइंट है वो होता है लगभग 3500 डिग्री सेंटीग्रेड, या हम बोल सकते हैं 3555 डिग्री सेंटीग्रेड का, ठीक है। तो आपको ये दोनों याद रखने हैं, एक तो कार्बन और एक आपको टंगस्टन, क्योंकि आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाता है डायरेक्ट कार्बन का मेल्टिंग पॉइंट कितना होता है, तो कार्बन का मेल्टिंग पॉइंट कितना होता है 3500 डिग्री सेंटीग्रेड, या हम बोल सकते हैं 3555 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। तो यहां पर तो अभी हमें जो दे रखा है उसमें हमने देखा कि जो यूरेका है उसका जो टेम्परेचर कोफिशिएंट या हम बोल सकते हैं मेल्टिंग पॉइंट या हम बोल सकते हैं लीस्ट रेंज ऑफ टेम्परेचर जो है वो किसका हो जाएगा आपका यूरेका का। इंडक्शन हीटिंग, तो सबसे पहले हमें यह पता होना चाहिए कि हीटिंग क्या होती है। हीटिंग इज नथिंग, हीटिंग क्या है कि किसी भी हमें ऑब्जेक्ट या हम ऑब्जेक्ट को यहां पर क्या बोलते हैं चार्ज, तो किसी भी ऑब्जेक्ट या किसी भी चार्ज को अगर हमें हीट करना है, किसी भी ऑब्जेक्ट को अगर हीट करना है तो वही क्या कहलाती है आपकी हीटिंग। अब बात ये आती है कि हीटिंग के डिफरेंट डिफरेंट टाइप के मेथड होते हैं आपके। हीटिंग में अगर हम देखें, एक तो हमारी होती है इलेक्ट्रिकल हीटिंग। मेनली जो हम यूईपी में पढ़ते हैं हीटिंग वो कौन सी पढ़ते हैं, इलेक्ट्रिक हीटिंग। इलेक्ट्रिक हीटिंग का मतलब है कि यहाँ पर हम डिफरेंट डिफरेंट टाइप के मेथड का यूज करके हमारा जो ऑब्जेक्ट है उसको हम क्या करते हैं, हीट करते हैं। तो हीटिंग में हमें दो टाइप के हीटिंग पढ़ते हैं हम। पहला हीटिंग होती है हमारी power frequency heating, power frequency heating, और हमारी सेकंड जो हीटिंग होती है वो होती है हाई फ्रीक्वेंसी हीटिंग।
Power frequency heating का मतलब है कि जो फ्रीक्वेंसी है वो कितनी होगी, 50 हर्ट्ज, और हाई फ्रीक्वेंसी हीटिंग का मतलब है ग्रेटर देन 50 हर्ट्ज। ये आपकी हीटिंग होती है। अब ये जो हीटिंग है हमारी पावर फ्रीक्वेंसी हीटिंग और हाई फ्रीक्वेंसी हीटिंग, इनको भी हमने डिवाइड किया गया है। मतलब कि जो हमारी पावर फ्रीक्वेंसी हीटिंग है, पावर फ्रीक्वेंसी जो हीटिंग है उसको भी हमने तीन टाइप में डिवाइड किया है। तो इसमें हमारी पहली आती है रेजिस्टेंस हीटिंग, सेकंड आता है हमारा आर्क हीटिंग और थर्ड आता है हमारा इलेक्ट्रॉन बॉम्बार्डमेंट हीटिंग। ये तीन टाइप की हमारी हीटिंग होती है। अब रेजिस्टेंस जो हीटिंग है उसको भी हमने फर्दर थ्री टाइप में डिवाइड किया है। पहली है डायरेक्ट, थर्ड है इनडायरेक्ट और इंफ्रारेड, और क्या बोल सकते हैं इसको अपन, रेडिएंट। मतलब direct resistance heating, indirect resistance heating, direct resistance heating, indirect resistance heating और इंफ्रारेड या रेडिएंट हीटिंग। ऐसे ही अगर हम डार्क हीटिंग की बात करें, आर्क हीटिंग की बात करें, तो इसमें भी डायरेक्ट और इनडायरेक्ट, ठीक है। ऐसे ही अगर हम बात करें किसकी, हाई फ्रीक्वेंसी हीटिंग की, तो ये तो हमारी क्या हो गई, पावर फ्रीक्वेंसी हीटिंग। ऐसी हमारी जो सेकंड हीटिंग है वो कौन सी है, high frequency heating. High frequency जो हीटिंग है उसको हमने फर्दर टू पार्ट में डिवाइड किया है, जिसमें हमारे पहली आती है कौन सी, इंडक्शन हीटिंग, और सेकंड आती है हमारी डाई इलेक्ट्रिक हीटिंग। ये दो टाइप की हमारी क्या आती है, हीटिंग। और यहां पर आपका क्वेश्चन क्या बनता है कि जो डाइइलेक्ट्रिक हीटिंग होती है उसका हम मेनली जो यूज करते हैं वो किसके लिए करते हैं, नॉन कंडक्टिंग मटेरियल, मतलब वुड, प्लास्टिक, इनके लिए हम इसका यूज करते हैं। ठीक है, इंडक्शन हीटिंग में हमारा क्या होता है, मटेरियल तो क्या होता है, कंडक्टिंग, मटेरियल तो कंडक्टिंग होता है, लेकिन वो जो मटेरियल है वो मैग्नेटिक भी हो सकता है और नॉन मैग्नेटिक। बात समझ में आ रही है कि मैग्नेटिक भी हो सकता है, नॉन मैग्नेटिक भी, लेकिन होगा आपका जो मटेरियल वो क्या होगा, कंडक्टिंग। लेकिन जो डाइइलेक्ट्रिक हीटिंग होती है वहां पर आपका जो मटेरियल होता है वो कौन सा होता है आपका, नॉन कंडक्टिंग मटेरियल। ठीक है, इंडक्शन हीटिंग को भी हमने फिर फर्दर टू पार्ट में डिवाइड किया है। इसमें हमारा पहला आता है कोर टाइप और सेकंड हमारा आता है कोरलेस टाइप। अब फर्दर जो कोर टाइप है, जो कोर टाइप है उसको हम और क्या बोलते हैं, लो फ्रीक्वेंसी, और जो कोरलेस है उसको हम क्या बोलते हैं, हाई फ्रीक्वेंसी इंडक्शन हीटिंग। अब कोर टाइप में भी हमने डिफरेंट डिफरेंट टाइप के यूज करते हैं कि direct core type, indirect core type, vertical core type. इसमें भी अगर हम देखें तो इसमें भी हमारे क्या है, direct core type heating, indirect core type heating और वर्टिकल कोर टाइप। तो इस तरह से हमारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के हीटिंग के बारे में चर्चा हो गई। इंडक्शन हीटिंग में क्या है कि कोई भी आपका एक कंडक्टिंग मटेरियल है, उसको जैसे ही आप जो कंडक्टिंग मटेरियल उसको जब हम मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो उसमें एक एडी करंट प्रोड्यूस होता है। क्या प्रोड्यूस होता है, एडी करंट। ठीक है, और डाइइलेक्ट्रिक हीटिंग जो है वो मेनली किसके लिए आती है, नॉन कंडक्टिंग मटेरियल के लिए। और सेकंड चीज, इसका जो पावर फैक्टर है वो क्या होता है, लीडिंग पावर फैक्टर।
और ये जितनी भी हीटिंग है उसमें सबसे अच्छा पावर फैक्टर कौन सा होगा, मतलब यूनिटी पावर फैक्टर। तो यूनिटी जो पावर फैक्टर है वो किसका होता है आपका, रेजिस्टेंस हीटिंग का। जो रेजिस्टेंस हीटिंग है उसका जो पावर फैक्टर होगा वो क्या होगा, यूनिटी पावर फैक्टर। तो रेजिस्टेंस जो हीटिंग है वही एक ऐसी हीटिंग है जिसका हम यूज करते हैं रेजिस्टेंस में, मतलब इमर्जन जो हीटर है हमारा, इमर्जन जो रॉड होती है उसमें जो हीटिंग होती है वो क्या होती है, रेजिस्टेंस हीटिंग। ठीक है, तो इस तरह से डिफरेंट डिफरेंट टाइप की हमारी क्या होती है हीटिंग। इसमें अगर हम बात करें इसकी इंफ्रारेड या रेडिएंट, यहां से आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो इसका जो यूज है हम किस लिए करते हैं, ड्राई the paint. ठीक है, तो इस तरह से हम और हमारे जो क्वेश्चन आएंगे वहां हम चर्चा करेंगे। तो यहां पे आपसे क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि जो इंडक्शन हीटिंग है is possible. आपसे पूछा गया है कि जो इंडक्शन हीटिंग है वो पॉसिबल है। यहां पे जो जितनी भी ये हीटिंग है आपकी, ये एसी और डीसी दोनों पे पॉसिबल है, एसी और डीसी। लेकिन जो इंडक्शन हीटिंग है वो ओनली किस पे पॉसिबल है, ओनली एसी। क्यों? क्योंकि इंडक्शन हीटिंग में क्या होता है कि हम जिस भी ऑब्जेक्ट को हमें हीट करना है उस ऑब्जेक्ट या उस कंडक्टिंग ऑब्जेक्ट को हम कहां पे electromagnetic induction effect, electromagnetic induction effect मतलब कि हम उसको कहां रखते हैं, मैग्नेट में। मतलब कि जैसे ही हम इस जिस ऑब्जेक्ट को हमें हीट करना है उसे हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन इफेक्ट के द्वारा हीट करते हैं। कैसे हीट होगा कि जैसे ही उसमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन इफेक्ट आएगा तो उसमें एडी करंट प्रोड्यूस होगी। मतलब कि जो इंडक्शन हीटिंग है उसमें क्या प्रोड्यूस होता है, एडी करंट। मतलब इस एडी करंट के द्वारा हम ऑब्जेक्ट को क्या करते हैं, heat. Object will be heated. तो ऑब्जेक्ट जो हीट होगा वो किसके द्वारा होगा, एडी करंट। और आपको पता है कि जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जो इंडक्शन इफेक्ट है, या हम नॉर्मली अगर हम बात करें जो इंडक्शन इफेक्ट होता है वो ओनली किसके केस में होता है, एसी के केस में। इसलिए जो आपकी इंडक्शन हीटिंग इफेक्ट है, जो इंडक्शन हीटिंग इफेक्ट है वो पॉसिबल होगा ओनली एसी सप्लाई। बात समझ में आ रही है कि जो इंडक्शन हीटिंग इफेक्ट है वो पॉसिबल होगा आपका ओनली एसी सप्लाई। ठीक है, बात समझ में आ रही है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, The coefficient of adhesion, इसको हम किससे, म्यू से। ये होता क्या है आपका कॉफिशिएंट ऑफ जो एडिशन है वो होता है tractive effort divided by weight, ठीक है। कॉफिशिएंट ऑफ एडिशन का मतलब ये है कि कोई भी अगर आपका लोकोमोटिव है, ठीक है, तो उसके जो व्हील्स होते हैं और जो मेरी रेल की पटरी है उन दोनों के बीच में कितना एफर्ट लग रहा है, उस एफर्ट को हम क्या बोलते हैं, कॉफिशिएंट ऑफ एडिशन। मतलब कि उसको चलाने के लिए, उन दोनों को एक दोनों को चलाने के लिए हमें कितना फोर्स लगाना पड़ रहा है, कितना ट्रैक्टिव एफर्ट करना पड़ रहा है, वही आपका क्या कहलाता है, कॉफिशिएंट ऑफ एडिशन, ठीक है, जिसकी वैल्यू क्या होती है, म्यू। मतलब कि अगर हम एक बात बोलें कि जो कॉफिशिएंट ऑफ एडिशन है, ठीक है, will be decreases when speed of train increases. और आपसे यहां पर क्या पूछा है कि एसी और डीसी ट्रैक्शन में कॉफिशिएंट ऑफ एडिशन क्या होता है। तो डीसी के केस में, इन डीसी, डीसी के केस में क्या होता है कि आपका जो वेट होता है, डीसी के केस में, डीसी ट्रैक्शन के सिस्टम में आपका जो वेट होता है मोटरों का वो क्या होता है, बहुत कम होता है, ठीक है, इसलिए हम ओवरऑल वेट लेके चलते हैं किसका, लोकोमोटिव का। जबकि जो एसी है, एसी के केस में क्या होता है कि ये जो आपकी मोटरें होती हैं, जो इक्विपमेंट होते हैं, उनका वेट बहुत ज्यादा होता है, इसलिए हम एक पर्टिकुलर लोकोमोटिव का एक पर्टिकुलर पार्ट लेके हम चलते हैं, ठीक है। इसलिए जो डीसी है, डीसी के केस में जो आपका कॉफिशिएंट ऑफ एडिशन है, कॉफिशिएंट ऑफ जो एडिशन है वो लो होता है, और एसी के केस में आपका कॉफिशिएंट ऑफ जो एडिशन है वो क्या होता है, हाई होता है, ठीक है। लो की अगर हम बात करें तो ये कितना होता है, 20 टू 30%। लो की अगर हम बात करें तो 20 टू 30%, और हाई की अगर हम बात करें तो ये हो जाता है आपका 33 टू 35%। अप्रोक्स बता रहा हूं मैं, एग्जैक्ट नहीं, अप्रोक्स जहां तक होता है आपका, तो लो होता है किसके केस में, 20 टू 30, या हो सकता है ये पंद्रह टू पंद्रह से 20% भी होगा, 15 से 20% कर लो इसको आप।
और वो होता है thirty to thirty five percent, ठीक है। तो आपका जो कोफिशिएंट ऑफ एडिशन है वो डीसी के केस में कम होता है और एसी के केस में हाई होता है। एक कंपोजिट सिस्टम, आपका जो ट्रैक्शन सिस्टम होते हैं उसको हमने डिफरेंट डिफरेंट टाइप में डिवाइड किया है, जिसमें पहला है हमारा डीसी सिस्टम, सेकंड है सेकंड है हमारा single phase AC system, third है हमारा थ्री फेज एसी सिस्टम और फोर्थ है हमारा कंपोजिट सिस्टम। क्या है? Composite system. अब कंपोजिट जो सिस्टम है इसमें हमारा फर्दर हमने इसको टू पार्ट में डिवाइड किया है, एक तो डीसी सिस्टम और एक है single phase to three phase system, और इसी को हम क्या बोलते हैं, कैंडो। ठीक है, तो जो कंपोजिट सिस्टम है वो इन दोनों से मिलके बना है। मतलब अगर हम देखें कि जो कंपोजिट सिस्टम है वो कॉम्बिनेशन ऑफ डीजल इंजन और DC series motor, a combination of diesel engine and AC single, a single phase power receive is converted into DC और थ्री फेज पावर एसी सिस्टम। तो जो कंपोजिट सिस्टम है उसमें हम क्या करते हैं, सिंगल फेज को डीसी में भी और सिंगल फेज को थ्री फेज में भी चेंज करते हैं। तो कंपोजिट सिस्टम इन दोनों का क्या होता है, कॉम्बिनेशन। तो ये हमारे चार टाइप के सिस्टम होते हैं इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन सिस्टम में। ठीक है, इनको मैंने आपको जो वीडियो है हमारी यूईपी की उसमें आपको डिटेल से बताया है कि ये जो सिस्टम है वो क्या होते हैं, किसमें कौन सी मोटर का यूज करते हैं और कितनी सप्लाई होती है और कितना फ्रीक्वेंसी का यूज किया जाता है। ये सब मैंने आपको किसमें बताया, एक वीडियो में, अपने जो लेक्चर है वीडियो लेक्चर, उसमें मैंने आपको पूरी तरह से इसको कंप्लीट आपको डायरी बताया है कि किस तरह से हम यूज करते हैं सिस्टम को। ठीक है, तो हमारा हो गया C answer. Which of the following filament material has lowest melting point? आपसे पूछा गया है कि कौन सा फिलामेंट लैंप है जो कि लोएस्ट मेल्टिंग पॉइंट रखता है। तो अगर हम बात करें फर्स्ट कार्बन की, कार्बन का जो आपका मेल्टिंग पॉइंट होता है वो कितना होता है आपका? Degree centigrade. अगर हम बात करें बी की, टंगस्टन, टंगस्टन का जो आपका मेल्टिंग पॉइंट है, तो आपसे जो पूछा गया है वो पूछा गया है किसका? लो का। अगर हम सी की बात करें टेंटेलम, इसका मेल्टिंग पॉइंट ये होता है आपका। और डी की बात करें हम ऑस्मियम की, तो ऑस्मियम का जो मेल्टिंग पॉइंट है आपका ये होता है। तो आपसे जो लेक्चरर का एग्जाम था आपका, कॉलेज लेक्चर का आरपीएससी का, उसमें आपसे कार्बन का मेल्टिंग पॉइंट पूछा गया था। टंगस्टन का आपसे पूछ लिया जाता है, तो टंगस्टन के आप ये नहीं कि चौंतीस सौ बाईस ही मिले तभी लगाएँ, नए, इस पे काफ़ी क्वेश्चन बनते हैं आपके, आप इसमें कंफ्यूजन भी रहता है आपका, तो आपको वही लगाना है जो ज़्यादा होता है, ठीक है। तो ये जो आपसे पूछे गए हैं मटेरियल, ये चारों मटेरियल हम किस में यूज करते हैं? टंगस्टन फिलामेंट में। किस में यूज करते हैं? फिलामेंट में। लेकिन इनकी प्रॉपर्टी और इनके डिसएडवांटेज और एडवांटेज को लेके हम बात कर रहे थे वीडियो में, तो वहां पे हमने देखा था कि सबसे जो बेस्ट हमारा मटेरियल होता है तो वो कौन सा होता है? हमारा टंगस्टन मटेरियल। ये जो टंगस्टन है आपका, इसका जो टेम्परेचर कोएफिशिएंट है वो क्या होता है? पॉजिटिव। टेम्परेचर कोएफिशिएंट भी आपका जो टंगस्टन वायर है उसका जो टेम्परेचर कोएफिशिएंट है वो क्या होता है? पॉजिटिव, ठीक है। तो इस तरह से अगर हमसे पूछा गया है कि लोएस्ट मेल्टिंग पॉइंट किसके बारे में पूछा गया है? लोएस्ट मेल्टिंग पॉइंट। तो लोएस्ट मेल्टिंग पॉइंट में अगर हम देखें तो हमारे पास क्या मिल रहा है? टेंटेलम। तो जो टेंटेलम है उसका सबसे लोएस्ट मेल्टिंग पॉइंट होता है। Which of the following lamp has the least capacity to sustain voltage fluctuation? मतलब कि ऐसा कौन सा लैंप है जिसकी सबसे लीस्ट कैपेसिटी होती है अगर वोल्टेज में थोड़ा सा भी फ्लक्चुएशन होता है। तो आपको मैंने वीडियो में बताया था कि वहां पर कि ऐसा कौन सा लैंप था जिसकी लाइफ सबसे ज्यादा इफेक्ट होती है जब आप उसके वोल्टेज में फ्लक्चुएट करते हो। तो सबसे पहले हमने जो लैंप पढ़ा था स्टार्टिंग में वो कौन सा था? इनकैंडेसेंट लैंप, या क्या बोल सकते हैं हम इसको, फिलामेंट लैंप, ठीक है। तो जो फिलामेंट लैंप है आपका, कौन सा फिलामेंट लैंप है, उसका, उसकी लाइफ पर सबसे ज्यादा इफेक्ट पड़ता है किसका, वोल्टेज फ्लक्चुएशन का, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि जो इनकैंडेसेंट लैंप है उस पर सबसे ज्यादा इफेक्ट पड़ता है, इफेक्ट इन पे भी पड़ता है, इफेक्ट इन पे भी पड़ता है, लेकिन कंपेयर की अगर हम बात करें तो सबसे ज्यादा जो इफेक्ट है वो किस पे पड़ेगा, इनकैंडेसेंट लैंप पर। यहां आपसे पूछा गया है कि कॉलम एक और कॉलम दो, जिसमें आपसे पूछा गया है कि ये हमारी क्या होती है, डेफिनेशन होती है, डेफिनेशन होती है हमारी luminous flux, luminous intensity, lumen और कैंडेला पावर। तो यहां पर मैंने आपको क्या बताया था कि एक मेरे पास क्या है, सन है, जो कि <coughs> सॉरी, जो कि हमारी क्या होती है, लुमिनस बॉडी, और ये हमने क्या लिया था, एक सरफेस, और इस पे मुझे क्या मिल रहा थी, लाइट। अब यहां पर मैंने आपको क्या बताया था कि ये जो रेज होती हैं इन्हीं को हम क्या बोलते हैं, एफ। ये जो रेज होती हैं इन्हीं को हम क्या बोलते हैं, एफ। ये क्या हो गया, लुमिनस फ्लक्स, ठीक है। और जिस सरफेस पर हमें ये प्राप्त हो रही है उसको हम क्या बोलते हैं, इल्यूमिनेशन, ई बराबर एफ अपॉन ए, ठीक है। और जिस इंटेंसिटी से ये प्राप्त हो रही है ओमेगा से, तो आई बराबर क्या हो गया, एफ अपॉन ओमेगा, हो गया नहीं हो गया। और एफ हो गया क्या आ गया, क्यू अपॉन टी, क्योंकि लाइट जो है वही क्या है मेरा लुमिनस फ्लक्स और क्या है, ठीक है। तो यहां पे अगर हम बात करें लुमिनस फ्लक्स की, तो लुमिनस फ्लक्स एक तो क्या हो गया, एफ बराबर क्यू अपॉन टी, चूंकि ये क्या होता है हमारा लूमन, यही हमारा क्या होता है लूमन। लूमन का मतलब क्या है, ब्राइटनेस। क्या होता है कि जो लूमन है, lumen is equal to brightness, मतलब जितना ज्यादा आपका लूमन होगा उतनी ही ज्यादा आपको ब्राइटनेस अच्छी मिलेगी, मतलब जितनी ज्यादा आपको आउटपुट, लाइट आउटपुट मिलेगा, सीधी सी बात है। तो इसलिए <coughs> तो अगर हम बात करें लुमिनस फ्लक्स की, लुमिनस फ्लक्स को किस दर्शाते हैं, एफ से। तो जो ए है उससे क्या मिल जाएगा हमें, फोर। ए से हमें क्या मिल जाएगा, फोर। अब हम बात करते हैं लुमिनस इंटेंसिटी, जिसको हम किससे डिनोट करते हैं, आई से। तो आई क्या होता है हमारा, एफ अपॉन ओमेगा, कि कितनी इंटेंसिटी से हमें ओमेगा यहां पर क्या है आपका सॉलिड एंगल। तो I F क्या हो गया हमारा, लूमन और ओमेगा, ओमेगा क्या हो गया हमारा स्टे रेडियन, हो गया नहीं हो गया। तो ये हो गया हमारा लूमन पर स्टे रेडियन। तो यहां से हमारा क्या हो गया, बी से तीन हो गया नहीं हो गया, बी से तीन। अब बात करते हैं हम लूमन की। तो लूमन हमारा क्या है, अगर हम बात करें लूमन की तो यहां पे भी हमें क्या मिल रहा है लूमन, और यहां पे भी हमें क्या मिल रहा है लूमन, ठीक है। तो आई बराबर क्या है, आई बराबर है एफ अपॉन ओमेगा। आई क्या है यहां पर, इंटेंसिटी। तो इंटेंसिटी क्या होती है, candela power into intensity of solid angle. तो यहां से सी से हमें क्या मिल गया टू, और कैंडेला पावर, तो यहां से अगर हम देखें तो ए से फोर, बी से थ्री, सी से वन और डी से टू। सी से क्या हो जाएगा वन, सी से क्या हो जाएगा लूमन, और इससे क्या हो जाएगा कैंडेला। सी से क्या हो जाएगा हमारा वन, ठीक है। यहाँ हो गया हमारा लूमन, ये हो गया हमारा आई कैंडेला, और ये, ठीक है। तो इंटेंसिटी जो है उसको हम किससे दर्शाते हैं, कैंडेला से, ठीक है। इस तरह से हमारा क्या हो गया, यहाँ पे शायद कुछ, हम्म, प्रिंटिंग मिस्टेक है इसमें, ठीक है। तो आप ये दो दो तो समझ गए, ए से फोर और बी से तीन। Which photometer is use for comparing the light of different colours. आपसे पूछा है कि फोटोमीटर, पहली बात तो हमें ये पता होना चाहिए कि जो फोटोमीटर है तो it is use for find candela power of unknown source, ठीक है। और इसके लिए कंडीशन क्या होती है, इल्यूमिनेशन will be same, ठीक है। तो फोटोमेट्री जो है हमें क्या फाइंड करके देता है, कैंडेला पावर। अब फोटोमेट्री में भी हमें एक तो डिफरेंट कलर और एक होता है हमारा सेम कलर। डिफरेंट कलर के लिए जो हम फोटोमेट्री यूज करते हैं वो क्या होता है, फ्लिकर, फ्लिकर फोटोमेट्री। और इसके लिए हमारा क्या होता है, बुनसन एंड लूमर ब्रॉडहन। मतलब कि बुनसन फोटोमेट्री और लूमर ब्रॉडहन फोटोमेट्री, इनका उपयोग तो हम करते हैं सेम कलर के लिए। और जो आपका ये है इसका यूज करते हैं अपन डिफरेंट कलर के लिए, डिफरेंट कलर। बात समझ में आई? तो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पर, फ्लिकर फोटोमेट्री, क्योंकि आपसे क्या पूछा है यहाँ पर, डिफरेंट कलर। ठीक है। For the same what is which lamp is cheapest. तो आपसे पूछा गया है कि सबसे सस्ता लैंप कौन सा होगा। तो सबसे सस्ता लैंप अगर हम देखें तो शायद हमारा कौन सा होता है, फिलामेंट लैंप। फिलामेंट जो लैंप है वो सबसे सस्ता होता है। दस रुपए में हमें कितने का सौ वॉट का बल्ब मिल जाता था, दस रुपए में। ठीक है, तो उसी का दूसरा वर्जन है जीएलएस लैंप। तो इन्हीं को हम क्या बोलते हैं, फिलामेंट लैंप को GLS lamp, general light search lamp. तो इसलिए जीएलएस लैंप बोल लो आप इसको, या फिलामेंट लैंप बोल दो, या फिर इनकैंडेसेंट लैंप। तो ये आपका सबसे चीपेस्ट लैंप होगा। When the speed of the train is estimated taking into the account the time of stop at sta-, station in addition to the actual running time between stop is known as. Train के लिए हमारी थ्री टाइप की स्पीड होती है। एक तो होती है क्रीस्ट स्पीड, जिसे हम बोलते हैं मैक्सिमम स्पीड। मतलब कि मैक्सिमम जो स्पीड है, एक तो होती है आपकी 160 किलोमीटर पर आवर और एक होती है 120 किलोमीटर पर आवर। मतलब ये तो होती है आपकी मेन लाइन सर्विस के लिए और ये होती है आपकी अर्बन एंड सब अर्बन।
मैंने सब कुछ आपको वीडियो जो लेक्चर है ZONE TECH के उस पर आपको सब कुछ बता रखा है कि किसकी कितनी स्पीड होती है, ये स्पीड कितनी होती है आपकी, सब कुछ आपको मैंने वीडियो के माध्यम से सब कुछ आपको समझा रखा है वीडियो लेक्चर में। तो पहला हो गया आपका क्रेस्ट स्पीड, सेकंड आपकी होती है एवरेज स्पीड। तो एवरेज स्पीड जो क्या एवरेज जो स्पीड होगी वो कौन सी स्पीड होगी? स्पीड क्या होती है आपकी? डिस्टेंस अपॉन टाइम, ठीक है। तो यहां पर आपकी क्या हो जाएगी, taking into account the time of stop, ये क्या हो जाएगी, distance divide by actual time of run, ये क्या होगा, एक्चुअल रनिंग टाइम। और थर्ड होती है आपकी शेड्यूल स्पीड। कौन सी स्पीड होती है आपकी? Schedule speed. Schedule speed क्या होती है आपकी? डिस्टेंस तो होगी, distance between two stoppage divide by actual time, actual running time तो होगा ही, प्लस स्टॉपिंग टाइम, मतलब स्टॉपेज पे जो स्टॉप हो रही है वो भी टाइम इसमें इंक्लूड हो जाता है, क्योंकि आपसे क्या पूछा है, addition to the stop in addition to the actual running time, ठीक है, दोनों का ऐड इसने कर दिया है, तो इसलिए जो स्पीड होगी वो एवरेज स्पीड ना होकर कौन सी होगी, शेड्यूल स्पीड। क्या होगी आपकी? Schedule speed. तो शायद आपको समझ में आया होगा कि शेड्यूल स्पीड क्या होती है, ठीक है। The illumination level in house in the range of, जो आपका बेसिक अगर हम देखें इल्यूमिनेशन लेवल जो है हाउस का वो कितना होता है, 100 to 150 lumen per metre square. Which of the following lamp give nearly monochromatic, mono मतलब एक कलर की लाइट जो प्रोवाइड कराती है वो कौन सी हमारा लैंप है, तो वो कौन सा है हमारा सोडियम वेपर लैंप। कौन सा है हमारा sodium vapour lamp.
Which of the following will need highest level of illumination? आपसे पूछा गया है कि कौन सा हाईएस्ट लेवल होता है जिसको सबसे ज्यादा इल्यूमिनेशन की रिक्वायरमेंट होती है। तो अगर हम बात करें बेडरूम की, क्या बेडरूम में आपको ज्यादा इल्यूमिनेशन की आवश्यकता है क्या? क्या आप वहां ऐसा कोई ऐसा अगर कोई वर्क अपन करते नहीं जिससे हमारी आंखों पर या आईज पर कोई इफेक्ट पड़े, ठीक है। तो हॉस्पिटल वार्ड, हॉस्पिटल वार्ड में क्या है, पेशेंट जमा, पेशेंट रहते हैं एडमिट, वहां पे भी हम कोई ऐसा वर्क नहीं करते जिससे हमारी आंखों पर इफेक्ट हो, ठीक है। RAILWAY प्लेटफॉर्म, वहां पे भी कोई इफेक्ट नहीं है। प्रूफ रीडिंग, प्रूफ रीडिंग का मतलब क्या है कि आपको कोई फाइल है उसको आपको प्रूफ रीडिंग करनी है, मतलब उसमें आपको एरर फाइंड करनी है, तो उसके लिए आपको इल्यूमिनेशन की अगर हम रिक्वायरमेंट की बात करें ओवरऑल चारों ऑप्शन में, तो सबसे ज्यादा शायद मेरे हिसाब से क्या होगा, प्रूफ रीडिंग होगा, नहीं होगा, क्योंकि जो प्रूफ रीडिंग है वहां पर आपको सबसे ज्यादा जो काम पड़ेगा वो आपके आईज से पड़ेगा, क्योंकि जितना ज्यादा आप रीड करोगे, क्योंकि वहां आपको एरर फाइंड करनी है तो उसके लिए आपको रीड करना पड़ेगा अच्छे से, और रीड करने के लिए आपको प्रॉपर लाइट की जरूरत पड़ेगी नहीं, तो इसलिए यहां पर हम बोल सकते हैं कि सबसे ज्यादा जो लेवल होगा आपको इल्यूमिनेशन का वो किसमें चाहिए आपको, प्रूफ रीडिंग में, ठीक है। In argon arc welding the electrode is made of, जो आर्गन आर्क वेल्डिंग होती है उसमें जो हमारी इलेक्ट्रोड होती है वो किसकी बनी होती है, टंगस्टन की, ठीक है। तो टंगस्टन की जो है हमारी इलेक्ट्रोड बनी होती है किसमें, आर्गन आर्क वेल्डिंग में। एनोडाइजिंग इज डन फॉर, क्या पूछा है आपसे, anodising is done for. Anodising का मतलब है कि आपके पास दो रॉड हैं, एक तो एनोड और एक कैथोड। किसी पर अगर हमें ऑक्साइड फिल्म को की परत चढ़ानी है, एनोडाइजिंग का मतलब है ऑक्साइड फिल्म, मतलब कि हमें कैथोड पर क्या चढ़ानी है, ऑक्साइड फिल्म चढ़ानी है, तो वहीं आपका क्या होता है, एनोडाइजिंग। हम देखेंगे तो एनोडाइजिंग जो है कि हमें कोट का कोटिंग करनी है किसकी, ऑक्साइड फिल्म की। तो ऑक्साइड फिल्म की अगर हमें कोटिंग करनी है तो उसे हम क्या बोलते हैं, एनोडाइजिंग। सबसे पहली बात तो एनोडाइजिंग आपको ये पता होना चाहिए कि एनोडाइजिंग का मतलब है कोटिंग द ऑक्साइड फिल्म, ठीक है, कोटिंग द ऑक्साइड फिल्म। तो इसके लिए हम तीनों को क्या कर सकते हैं, इंप्रूव, तो ऑल ऑफ द अबव इसका क्या हो जाएगा answer. Furnace use for cremation, मतलब कि हमें बर्न करनी है बॉडी को with use of chemical, chemical का यूज करके हमें बॉडी को क्या करना है, बर्न करना है। तो उसके लिए हम जो हीटिंग यूज करते हैं वो कौन सी करते हैं, रेजिस्टेंस हीटिंग। और रेजिस्टेंस हीटिंग में भी हम कौन सी करते हैं, डायरेक्ट।
Resistance heating. Direct resistance heating. A freshly painted layer, आपसे पूछा है कि आपने अभी-अभी किसी को पेंट किया है लेयर को, उसको हमें क्या करना है, ड्राई करना है। तो ड्राई अगर करना है तो मैंने आपको बताया था कि हमारी कौन सी हीटिंग यूज करते हैं हम, इंफ्रारेड या क्या बोलते हैं इसको हम, radiant heating, radiant heating. In steam locomotive, in a steam locomotive electric power is provide through. आपसे पूछा गया है कि जो स्टीम लोकोमोटिव होते हैं वहां पर आपको जो पावर प्रोवाइड करते हैं वो किसके द्वारा करते हैं, तो वहां पर जो हम यूज करते हैं वो क्या करते हैं, स्मॉल टर्बो जनरेटर। तो स्मॉल जो टर्बो जनरेटर हैं उनके द्वारा हम पावर को प्रोवाइड कराते हैं। Arc can be produce by, तो आपको पता है, मैंने बताया आपको कि जो आर्क होती है वो एसी भी प्रोड्यूस हो सकती है और डीसी करंट के द्वारा भी, दोनों के द्वारा आप आर्क को प्रोड्यूस कर सकते हो। जैसे कार्बन आर्क लैंप में मैंने आपको बताया कि जो कार्बन आर्क लैंप होता है आपका वो एसी पे भी वर्क करता है और डीसी पे भी वर्क करता है। फर्क कितना होता है कि डीसी के केस में आपकी जो इलेक्ट्रोड होते हैं उसका एरिया हम ज्यादा लेते हैं, ठीक है, और डी एसी के केस में दोनों का एरिया क्या होता है, इक्वल, ठीक है। लेकिन आर्क दोनों में प्रोड्यूस होता है, चाहे आपकी सप्लाई एसी हो चाहे आपकी सप्लाई डीसी हो। Braking retardation, braking retardation on sub urban train, आपसे पूछा गया है कि जो ब्रेकिंग रिटार्डेशन होता है ऑन सब अर्बन, ठीक है, तो आपको पता है कि जो मेन लाइन सर्विस होती है वहां पर आपका रिटार्डेशन का कोई रोल नहीं रहता, मतलब ज्यादा इंपॉर्टेंस नहीं होती है, क्योंकि इस जो डिस्टेंस होती है बिटवीन टू स्टॉप वो 10 किलोमीटर से भी ज्यादा होती है। इसलिए जो मेन लाइन सर्विस होती है, मेन लाइन सर्विस में आपको रिटार्डेशन की ज्यादा जरूरत नहीं होती है, मतलब ज्यादा वो उपयोगी नहीं होता है। वहां पर आपकी जो वैल्यू है वो 0.6 टू 0.8 रहती है मेन लाइन सर्विस के लिए। लेकिन अगर हम बात करें अर्बन और सब अर्बन की, तो वहां आपकी जो डिस्टेंस होती है बिटवीन टू स्टॉप वो बहुत कम होती है, लगभग 1.5 किलोमीटर तक होती है, ठीक है। इसलिए वहां पर हमें ज्यादा जो रिक्वायरमेंट है, ज्यादा जो इंपॉर्टेंस है वो किसको देते हैं हम, ब्रेकिंग को। इसलिए अर्बन और जो सब अर्बन है वहां पर जो ब्रेकिंग रिटार्डेशन होता है वो होता है आपका 3 टू 5 किलोमीटर पर आवर पर सेकंड। यही अगर हम मेन लाइन सर्विस के लिए कहते हैं, मेन लाइन सर्विस, तो वो कितना हो जाएगा, point six to point eight kilometre per hour per second. तो इसलिए आपको ध्यान रखना है, और मैंने आपको सब कुछ बताया वीडियो में किस तरह से आपका जो है सबअर्बन, अर्बन और मेन लाइन सर्विस के लिए क्या-क्या होता है, ठीक है। तो आपको ये याद रखना है कि जो ब्रेकिंग रिटार्डेशन होता है सब अर्बन ट्रेन के लिए वो कितना होता है, three to five kilometre per hour per second. The motor use in electric traction, electric traction में हम जो मोटर यूज करते हैं वो कौन सी करते हैं हम, डीसी सीरीज, एसी सीरीज करते नहीं करते। लेकिन मॉडर्न की अगर हम बात करें, आजकल हम जो यूज करते हैं वो करते हैं थ्री फेज इंडक्शन मोटर। तो यहाँ पर इसलिए आपका आंसर क्या आ जाएगा, थ्री फेज इंडक्शन मोटर, ठीक है। तो आपका जो मोटर यूज करते हैं हम इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन में वो कौन सी करते हैं, थ्री फेज इंडक्शन मोटर। ये भी <coughs> आपके ट्रैक्शन में यूज होती हैं। Which valve operate on the lowest power, आपसे पूछा गया है कि सबसे लोएस्ट पावर पे आपका कौन सा ऑपरेट होता है। तो लोएस्ट पावर सिंपली अगर हम देखें तो इसमें सेल का यूज हम किस में करते हैं, इसमें लोएस्ट पावर बिल्कुल यही होना चाहिए आपका टॉर्च बल्ब। तो जो टॉर्च बल्ब होता है वो लोएस्ट पावर पे वर्क करता है। For the same rating the amount of radiant heat produce in which of the following lamp is the least. क्या बोल रहा है आपसे कि amount of radiant heat produce in which of the following lamp is least. सबसे कम जो रेडिएंट है वो एक हीट की प्रोड्यूस में, मतलब कि एक हीट की फॉर्म में जो प्रोड्यूस होती है वो सबसे कम किस लैंप में होगी। तो यहाँ पर हमारे पास चार ऑप्शन है, fluorescent lamp, filament lamp, sodium vapour lamp और मरकरी वेपर लैंप, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम देखें कि फिलामेंट लैंप में तो हीट बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस होती है, क्योंकि हम जैसे ही उसके पास जाते हैं, अभी हमने देखा कि जो फिलामेंट लैंप है उसी का हम उपयोग करते हैं किसमें, रेडिएंट हीटिंग में। रेडिएंट जो हीटिंग है वहां पर हम किसका यूज करते हैं, फिलामेंट लैंप का यूज करते हैं। सोडियम वेपर लैंप, यहाँ पर भी आपकी हीट, जो हीट है वो बहुत ज़्यादा होती है, क्योंकि जो सोडियम वेपर लैंप और जो मरकरी वेपर लैंप है इनकी प्रॉपर्टी क्या होती है कि ये जो लैंप है आपके होते तो क्या है, गैसियस डिस्चार्ज लैंप, और ये भी आपका क्या होता है, गैसियस डिस्चार्ज लैंप।
दोनों ही गैसियस डिस्चार्ज लैंप होते हैं, लेकिन इनकी क्या प्रॉपर्टी होती है कि इसमें जिस तरह की हम वेपर या जिस तरह का हम मेटल और जिस तरह की हम गैस का यूज करते हैं वो उसी तरह की हमें कलर प्रोवाइड कराता है। लेकिन इसमें पहले क्या होती है, यूवी रे निकलती हैं और उन यूवी रे को फास्फोरस कोटिंग क्या कर लेती है, एब्जॉर्ब कर लेती है। मतलब हीट को एक तरह से उसने क्या कर लिया, एब्जॉर्ब, और फिर वो विजिबल रे में उसको चेंज करती है। तो हम ये बोल सकते हैं कि अगर चारों की अगर हम बात करें तो सबसे कम जो हीट प्रोड्यूस होती है वो किसमें होगी, फ्लोरोसेंट लैंप में। ठीक है, तो आपको ये ध्यान रखना है, for the same rating the amount of radiant heat produce in which of the following lamp is the least is fluorescent lamp. The specific energy consumption for sub urban service, suburban या फिर हम बोल सकते हैं अर्बन, सबअर्बन और अर्बन दोनों के लिए जो आपकी स्पेसिफिक एनर्जी कंजप्शन है वो कितना होता है, 50 टू 75 वाट आवर पर टन किलोमीटर। ठीक है, तो आपको ये ध्यान रखना है कि जो स्पेसिफिक एनर्जी कंजप्शन होता है, स्पेसिफिक एनर्जी जो कंजप्शन है वो आपका अर्बन हो या सबअर्बन उसके लिए होता है 50 टू 75 वाट आवर पर टन पर kilometre. The standard wattage of 3 feet, आपसे यहां पर क्या पूछ लिया उसने, 3 फीट। ठीक है, नहीं तो हम बात किसकी करते हैं, मीटर की। ठीक है, तो यहां से आपसे पूछ लिया गया है कि जो स्टैंडर्ड वाटेज होता है 3 फीट का तो वो कितना होता है, और वो होता है आपका 40 वाट। ठीक है, तो यहां पर आप ये ध्यान रखना कि आपको मीटर और फीट में आना चाहिए। ठीक है, तो स्टैंडर्ड भी है ही हमारा, और वैसे अगर हम बात करें मीटर की तो वो कितना होता है, 1.1 मीटर। ठीक है, 1.1 या 1.2 होता है। ठीक है, तो यहां से हम बता सकते हैं कि जो स्टैंडर्ड वाटेज होता है 3 फीट फ्लोरोसेंट ट्यूब का वो कितना होता है, 40 watt. The costing retardation of and city services is approximately, जो कॉस्टिंग रिटार्डेशन होगा on city services, city services मतलब कि क्या हो गई, मेन लाइन सर्विसेज। तो मेन लाइन सर्विसेज के लिए जो कॉस्टिंग है वो कितना होता है, 0.16 kilometre per hour per second. The luminous efficiency of fluorescent tube, तो फ्लोरोसेंट ट्यूब जो है आजकल जो हम यूज करते हैं वो क्या यूज करते हैं, सीएफएल, और सीएफएल की जो एफिशिएंसी है वो लगभग 70 टू 80 होती है लूमन पर वॉट, और इसकी जो लाइफ है वो कितनी होती है, 8000 आवर, और ये होती है लूमन पर मीटर स्क्वायर। इसकी सॉरी सॉरी lumen per watt. ठीक है, ये CFL की बात कर रहा है, यहाँ पर आप उस पर ना जाएं फ्लोरोसेंट लैंप पर, ये जो है बात कर रहा है किसकी, CFL की। तो यहाँ पर आपका जो एफिशिएंसी होगी फ्लोरोसेंट ट्यूब की वो कौन सी हो जाएगी, 60 to 65 lumen per watt. The illumination level required for precision work. तो प्रिसीजन की अगर हम बात करें, प्रिसीजन की अगर हम बात करें तो सबसे प्रिसीजन अगर वर्क है तो सबसे ज़्यादा हमें क्या चाहिए, इल्यूमिनेशन, और कितना आना चाहिए, 500 lumen per metre square. Which of the following will need the lowest level of illumination? अब आपसे पूछा गया है लोएस्ट, लोएस्ट लेवल ऑफ जो इल्यूमिनेशन की अगर हम बात करें तो आपको उसमें से ऐसा काम देखना है जहां पर हमें ज़्यादा हमारी जो आईज है उस पर इफेक्ट नहीं पड़े। ठीक है, नॉर्मली हमें का दिख जाए, हमें ज़्यादा हमारी जो आईज है उस पर हमें इफेक्ट ना पड़े। तो उसके लिए अगर हम चारों में अगर वर्क में देखें तो ऐसा कौन सा वर्क है जिसमें हमारी आईज का ज़्यादा यूज़ नहीं होगा, तो उसमें अगर हम बात करें तो कौन सा हो गया, RAILWAY प्लेटफॉर्म, जहां पर हमें ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं होती है इल्यूमिनेशन की। ठीक है, इसलिए which of the following will need lowest level, तो लोएस्ट लेवल की अगर हम बात करें तो आपका क्या हो जाएगा, railway platform. Process of coating of a metallic surface with a harder metal by electrodeposition is known as. आपसे पूछा गया है कि कौन सा मेथड है, मतलब पहले आपको यह पता होना चाहिए इलेक्ट्रोडिपोजिशन क्या होता है। तो इलेक्ट्रो डिपोजिशन, इलेक्ट्रोडिपोजिशन क्या होता है कि आपको कोई भी कोटिंग करनी है, जिस मटेरियल की आपको कोटिंग करनी है उसे तो आप किस पे लोगे, एनोड पर, और जिस पर आपको कोटिंग करनी है उसे आप क्या लोगे, कैथोड। यही क्या होता है, डिपोजिशन। अब डिपोजिशन में आपके डिफरेंट डिफरेंट टाइप के मेथड होते हैं। क्या डिपोजिशन में आपके डिफरेंट डिफरेंट टाइप के मेथड होते हैं, जिसमें पहला है हमारा इलेक्ट्रोप्लेटिंग। इलेक्ट्रोप्लेटिंग का मतलब क्या है कि कोई भी अगर आपकी इंफीरियर ऑब्जेक्ट है उसको आपको सुपीरियर बनाना है। क्या है कि coated with superior material, coated with superior metal on a inferior object. ये होता है आपका क्या, इलेक्ट्रोप्लेटिंग। बात समझ में आ रही है? अगर हम बात करें सेकंड, ये तो हो गया इलेक्ट्रोप्लेटिंग, अब आए इलेक्ट्रोफॉर्मिंग।
इलेक्ट्रोफॉर्मिंग। इलेक्ट्रोफॉर्मिंग क्या होता है? Reconstruction of object by the use of by the use of module और बैक्स। ठीक है, हमें जैसे कॉइन है, कॉइन कोई खराब है तो उसको हमें रिकंस्ट्रक्शन करना है, या फिर हम बोल सकते हैं कि जैसे मुझे कोई गाड़ी बनानी है या कुछ भी हमें बनाना है तो उसके लिए पहले मैं क्या यूज करूंगा, एक बैक्स या मॉम यूज करूंगा। उस मॉम से पहले उसका मैं ढांचा बनाऊंगा, जो भी मुझे कंस्ट्रक्ट करना है, जो भी मुझे ऑब्जेक्ट कंस्ट्रक्ट करना है उसका मैं ढांचा बनाऊंगा यूजिंग बैक्स। फिर उस बैक्स पर मैं उसे कंडक्टिव बनाने के लिए उस पर ग्रेफाइट का लेप करूंगा, और जो वो ग्रेफाइट से लेप करके अब वो जो मेरी मॉम है वो एज ए कैथोड की तरह काम करेगी। ठीक है, और उसके ऊपर जिसकी भी मुझे कोटिंग करनी है उसको मैं कैसे लूंगा, एज ए एनोड की तरह। अब दोनों को मैं किसमें, एक सॉल्यूशन में डिप करूंगा, तब मैं उसे इलेक्ट्रि-, इलेक्ट्रिसिटी से कनेक्ट करूंगा। अब मेरे क्या होगा कि जो भी मुझे लेप करना था वो लेप मेरा एनोड से किस पे जाएगा, कैथोड पर, और कैथोड मेरी क्या है, एक ऑब्जेक्ट है, उस पर, उस पर मेरा कोटिंग हो जाएगी। ये होती है आपकी इलेक्ट्रोफॉर्मिंग। मतलब इलेक्ट्रोफॉर्मिंग एक पूरे ऑब्जेक्ट को बनाने के काम में आता है, उस पूरे ऑब्जेक्ट को। और इलेक्ट्रोप्लेटिंग में हम क्या करते हैं कि कोई भी अगर हमारा आयरन है उसको हमें कोरोजन से बचाना है तो उस पर हम जिंक की परत चढ़ाते हैं, तो जिसमें हम किसको यूज करते हैं, इलेक्ट्रोप्लेटिंग के। अब हम बात करते हैं इलेक्ट्रोटाइपिंग। तो इलेक्ट्रोटाइपिंग क्या है, सेम है इलेक्ट्रो और लास्ट आता है आपका इलेक्ट्रोफेसिंग।
तो इलेक्ट्रोफेसिंग में क्या है, हार्ड मटेरियल, बस ये ध्यान रखना आप, हार्ड मटेरियल। और एक फिफ्थ आता है आपका एनोडाइजिंग, एनोडाइजिंग इसमें क्या आता है, कोटेड ए ऑक्साइड फिल्म। तो इस तरह से आपके ये सब मेथड जो हैं वो किसके हैं, इलेक्ट्रो डिपोजिशन के, ठीक है। तो आपको ये याद होने चाहिए, इलेक्ट्रो डिपोजिशन के सारे मेथड हैं, जिसमें पहला है इलेक्ट्रोप्लेटिंग, इलेक्ट्रोफॉर्मिंग, इलेक्ट्रोटाइपिंग, इलेक्ट्रोफेसिंग और एनोडाइजिंग। तो इसमें हमें क्या पूछा गया है हमसे, विद हार्डर मटेरियल, मतलब कि हार्ड मटेरियल का हमें क्या करना है, डीप कोटेड करना है with the method of electro deposition. Process of coating of metallic surface with a hard metal by electro deposition is known as, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो ये हमारा होगा नहीं, इलेक्ट्रोप्लेटिंग होता नहीं, इलेक्ट्रोफॉर्मिंग, तो हमारा क्या हो जाएगा आंसर, इलेक्ट्रोफेसिंग। तो इस तरह से आपसे डिफरेंट डिफरेंट टाइप की <coughs> क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं यहाँ पर डेफिनेशन के थ्रू। तो इस तरह से आज का हमारा जो BCTQ प्रोग्राम है वो यहीं पर समाप्त होता है। Thank you all of you.